नमशकारजी, आज हम क्रिस्टल्स की बहुती सुंदर ने क्लच सीखेंगे तो सब्सक्सराइब यह चार बेakah लेकर क्रिस्टल बीट से ही इनको ए बी क्रिस्टल बोलते हैं इनमें बहुत ही सुन्दर शाइनिंग होती है तो यह चार बीट्स लेके इनको आपस में ऐसी क्रोज करके और एक नॉट लगा देंगे इसको थोड़ा सा टाइट कर लेंगे या तो एक बार फिर से इसके अंदर से हम धाके को पिरोगे और इसको टाइट कर लेंगे लूज ना रहने पाए उसके चार लेने के बाद उसके बाद हम थ्री बिट्स और लगाएंगे एक हमारे यहां मुत्य कई भी बोलते हैं आपके यहां पताने क्या बोलते हैं वो आप देख लिए ना तो हमारी हर्याना में को मंस से कोई भी बीट्स उसको मुत्य कहके बोलते हैं तो तीन यह pencil और लेके भी इस तरह से कर लेंगे धागा हमारा सीधा नहीं होता जब हम कोई भी पेट्स का कुछ भी बनाते हैं तो धागा हमारा यू की शेप में रहता है हमेशा यू ट्रन करके आता है सीधा नहीं जाता जैसे एक में जिसमें धागा दिख रहा इसमें है और तीन यह मोती है और तीन और लेके ऐसे क्रोस करतेंगे हम उसके अपोजिट साइड से जहां पर धागा हुथा उसके अपोजिट साइड से हम सुई को लेगते हैं इस तरह से जैसे यह इस तरफ दहका था और सुई मैंने उस तरफ से ली है तो इस तरह से और फिर हम धागे को यहां से यू की उसमें लेके और दो में से फिर से फिरौ देंगे और इसको टाइट करते चले जाएंगे अब मेरा धागा उस तरफ है तो सुई मैं इस तरफ से लूँगी उसके अपॉजिट डारेक्शन से ताइट करके अब धागा दिख रहा है वो जिस तरफ है उसकी अपॉजिट साइड से मैं सुई को लूँगी तो इस तरह से मैं यह बनाते चली जाओंगी अब जिसमें मेरा धागा दिख रहा है एक बीट्स वो और तीन और ले लूँगी तो च्यार बीट्स का इस तरह से फिर से बन जाएगा स्क्यार आइप क्रिस्टल आपको दिख रहेंगे कितनी ज्यादा शाइनिंग देते हैं शायद कैमेरे में इतना कैप्चर नहीं हो रहें जितना अरियल में लग रहे हैं बहुत ही ज्यादा सुन्दर अपोजिट साइड से मैंने नेडल ले लिए और टू बेट्स में से क्रोज करूंगी यहां से दोबहरे लोगे टाइट हो जाएगा यह नीचे से CR распरोण से दो बार ले लूँगे तक यह यह दागा ऐसे सीधा नहीं जाएगा ऐसे सीधा नहीं जाएगा यह यूद्रन होगा हां इस तरह से और ऐसे इस बेट्स में से निकालके अब थ्री बेट्स में और लेके एक बेट्स तो हमारा यह इसमें जोड़ जाएगा जिसमें अभी धागा दिख रहा है और तीन बेट्स में और ले लूँगे क्रिस्टिल बॉल्स और इसके धागे के अपोजिट साइड जहां पे मेरा धागा होता है उसके अपोजिट साइड में सुई को डाल लूँगी इस इस तरह से स्केर बनता चला जाएगा और दो बीट्स आगे लेके फिर से में यही शेप दे दूंगी त्री क्रिस्टिल्स वाली स्केर बनता चला जाएगा और जो डिजाइन हमने बनाना है इसमें मैं एक बार फिर से राउंड लगाँगी क्योंकि मुझे यह थोड़ा सा लूज लग रहा है तो इसमें मैं एक राउंड और दे दूंगी लेकिन हमारा जो बनाने का तरीका वही रहता है हम सुई को कभी भी धागे को सीधा नहीं लेते हमेशा यूटरन करके अब जहां पर मेरा धागा दिख रहा है वहां से अपोजिट साइड से मैं सुई लोंगी और यह मेरे चार पाच बनके तयार हो गए इस तरह से मुझे छे बनाने हैं यह आपको दिख रहे होंगे यह ब अपोजिट साइड से मैं सुई को डालके और इस तरह से फिर से बना लोंगे यह दो इस तरह से तो अब यह मेरे च्छे बन के तयार हो गई है स्केर अब की बार में क्योंकि मुझे अब गली का राउंड बनाना है तो इसको क्रिस्टल को घुमाना है थोड़ा सा तो उसके मैं मैं तीन की बजाए अब की बार 4 बहराा लोरोंगी और यह पाठ का तैयार हो जाएगा मैं तक वह तक ईया था तो यह फेस् training मेरा 5 सरकल जाएगा यहाँ यहाँ पर जैसे इस तरह से अब पाच प्तनां पर कर कर दो वहां से वैसे तो मैं एक छोड़ दो मेंसे धागा पिरोती थी अब की बार में तीन बेट से धागा पिरोंगी इस तरह से यह दो और एक आके एक यहां पर तो मेरा जो चेन है वो यहां से बनने शुरू होगी जिसमें मैंने अभी यह पिरोया है तो यहां से मेरी अब चेन बनने शुरू होगी तो यह अपने आप से ट्रन हो जाएगा जब यह मुझे यह थोड़ा सा लूज लग रहा है तो मैं एक राउंड और दूंगी यह धागे का है लेकिन मुझे बनाना वहीं से है यह इस्तरह से और एक और इस तरह से तो यहां से अब मेरी चेन बनने शुरू होगी इस बेट से तो यहां पर थोड़ा सा मोड आ जाएगा जो मेरे कले की शेप में जो है वो राउंड होती है तो ऐसे ही राउंड यह बन जाएगा तो वही फिर तीन बेट्स डालके और फिर वही स्केर बनाते हम चले जाएंगे इस तरह से तो यह देखो थोड़ा सा मेरा जो है वो घुमा हुआ गया अब यह सीधा नहीं रहा अब यहां से घुम गया है राउंड हो जाएगा यहां से तो अब वही प्रोसेजर फिर से चलेगा वही शेप तीन बेट्स डालके च्यार का स्केर बनाती में जले जाओंगे एंड तक जि इतना आपको लंबा रखना है तो इस तरह आएसे कि कि याद रखना जो हमारा धागः होगा वो सीधा नहीं आगता इसमें कि कि सब्सक्राइब कर लोगे क्रिस्टल के और ऐसे ही धागे के अपोजिट साइब से निडल डाल के ऐसे स्केर त्यार कर लोगे कि इस तरह से क्रोस करके हमेशा स्टिच करते हैं इसमें दो लेके क्योंकि मैं सीधा नहीं लोगी धागा हमेशा क्रोस करके यहां से सीधा उपर नहीं जाएगा यहां से इसके बेट के अंदर से होके अब यहां पर हम नेक्स्ट प्रोजेक्ट अपना जो नेक्स्ट हमेशा स्केर बनाना वह बनाएंगी तो इस तरह से मैंने आँ मैंने इसकी पूरी चेन त्यार कर ली है तो इस तरह से यह काउंट करके देखें तो छें तो मेरी यह नीचे हैं उसके बाद ये सर्कल मैंने बनाया था ये छे हैं उसके बाद ये फाइफ बीर्स का सर्कल बनाया था उससे ये घूम गया है और इसके बाद आगे मैंने ये उसके बाद ये मैंने 14 और आगे बनाये हैं और इसी तरह से मेरी एक लेयर त्यार हुई है कि अब सेम प्रोसेजर से मैं दूसरी साइड भी त्यार करूंगी तो वही स्टार्टिंग में मैंने 4 बेट्स ढालके ऐसे स्केर बना लिया और ऐसे फिर आगे 3-3 बेट्स ढालके स्केर को आगे बढ़ाते चले जाएंगे इस तरह से मेरा जो डिजाइन है उसमें इतना है कि पिछली बार मैंने 6 बेट्स का डिजाइन बना के फिर सरकल डाला था वह आपकी बार में पाच का बनागी क्योंकि दो लेयर है तो एक थोड़ी छोटी रहेगी एक बड़ी रहेगी तो यह मेरा डिजाइन है अच्छा ल इस तरह से मुझे 6 नहीं यह सीधी में इत्यार कर रहे हूं तो इसमें में 6 बेट्स की नहीं 5 बेट्स की स्केर त्यार करूंगे जहां कहीं पर आपको यह लगे कि आपके बीट्स हलकी लूज है तो वहां पर डबल धागे से उसको पक्का कर लो यह फिर धागे को घुमादो दो बार तो इस तरह से यह पांच हो गए मेरे अबकी बार मैने यह जो वह जो सरकल बनाना है तो इसमें मैं ठी की बज़ाए चार बेट्स डालूंगी ने के बाद मेरा फाइट बीट्स का सरकल तेयार हो जाएगा स्केर निल बने गाब की बार यह सर कल तयार होगा है तो इस थ्रह से कि इसको में टाइट कर लोंगे double क्रोस करके धागे को भी एविसे साइड चोड़के और टू एक साइड चोड़के अब मेरा बही डिजैन जो पहले था बही आगे बड़ता चला जाएगा पहले तो एक बिट इधर होता था एक इधर होता था एक उपर होता था एक नीचे होता था लेकिन आपकी बार जो होता था था एक बार एक пять होगे त्युक्त religious हुद्धि यह उससे थोड़ा सब गुद्यकरा डिजाइन पसीधे की बिसे थोड़ा सब्सक्राइब अकर बढ़ाते हुए चले जाएंगे जितना हमने दुसरी लेयर तियार की है उतना ही इसको भी हम कर देंगे अब मेरा डिजाइन वही थ्री बीट्स का टोटल फॉर बीट्स का डिजाइन बनता चला जाएगा यह फॉर थ्री बीट्स मैंने पर रोल लिये हैं और एक यह पहले से हैं तो ऐसे क्रॉस करके सुई को उसके अपॉजिट साइड से जहां पर धागा उसके अपॉजिट साइड से डालके और ऐसे यह फॉर बीट्स का हमारा डिजाइन बनता चला जाएगा अब मैं सुई को वहां पर लेके जाऊंगी इस तरह से और यहां से फिर से त्री बीट्स डालके इस तरह से मैंने यह पूरी लेयर तियार कर ली है अब यह नीचे की साइड मुझे जो पाच और छे बीट्स का दिख रहा है यह यह मुझे जोड़ना हापस में इसको हमें जोड़ दोंगी तक यह अलग-अलग ना रहें तो उसके बीचे वाले डिजाइन में मैंने थ्री बीट्स डालके ऐसे ही फोर बीट्स का मैंने यह त्यार कर लिया है ऐसे ही दूसरी साइड में अब यह इससे अटैच हो जाएगा इसमें मैं एक बिट्स डालके और एक बिट्स मेरा ही ये जो मेरा नेकलेस है इसका सरकल से नेचे हाँ एक बिट्स डालोंगे उस तरह से और एक पीट्स यहां पर लेके ऐसे तो यह मेरा इसमें अटैच हो जाएगा यह दोनों जो है जुड़ जाएंगी इस तरह से तो यह अलग-अलग नहीं रहेंगी और बनने के बाद मेरा ऐसा लुक दिखेगा पसंद आए तो लाइक और सस्क्राइब करिएगा शेर भी किजिएगा तो यह तो यह दो आएगा